Kolhapur की महिमा अपरंपार है। Kolhapur का वर्णन पुराणों में आता है। एक ऐसा स्थान जहां माता सती का आंख गिरी थी, तो वह शक्तिपीठ है। और एक ऐसा स्थान, उसी स्थान पे माँ लक्ष्मी का निवास स्थान, शक्ति और लक्ष्मी। तो वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो Kolhapur Maharashtra में, वहाँ जाने के लिए सबसे पहले एरोप्लेन से आप जा सकते हैं। Kolhapur में एयरपोर्ट है। और रेलवे से आप पूना से, बंगलौर से या बम्बई से सीधी ट्रेनें मिलेगी। और बस से जाना चाहते हैं तो रोड से भी नासिक, पूना, सब सारे शहरों से जुड़ा हुआ है, साउथ नॉर्थ से, तो आप रोड से भी जा सकते हैं। और वहाँ पहुँचने के बाद आप मंदिर परिसर के आसपास बहुत सारे होटल, बहुत सारे धर्मशालाएं हैं, आप वहाँ पर किफ़ायती दाम में ठहर सकते हैं। और खाने की रेस्टोरेंट वगैरह की अच्छी व्यवस्था है, थालियाँ हैं, महाराष्ट्रियन थालियाँ, महाराष्ट्रियन स्ट्रीट फूड आप खा सकते हैं, फल जूस सबकी व्यवस्था। और जो मंदिर परिसर है उसका क्या कहने, चार दरवाजे हैं, मगर आप पश्चिमी दरवाजे से प्रवेश करें तो ज़्यादा है। वहाँ पे लाइन लगानी पड़ती है, एक घंटा में आपको गर्भगृह में दर्शन हो जाएगा माँ लक्ष्मी की। और उस मंदिर परिसर में और देवी देवताओं का मूर्तियां हैं, भोलेनाथ की है, तुलजा भवानी की है, हनुमान जी की है, तो उन देवी देवताओं की दर्शन कर सकते हैं। ये मंदिर बहुत ही प्राचीन है, आज का मंदिर नहीं है। आप उनकी नक्काशी से, बनावट से देख लीजिए। ऊपर का हिस्सा देखिए जो हाल फिलहाल बनाया गया, और नीचे का जो नक्काशी है वो आज के टाइम का नहीं है, बरसों पुराना मंदिर। इसलिए इसको पुराणों में, हमारे शास्त्रों में इनकी बड़ी महिमा है। एक तो माता सती की आंख गिरी थी वहाँ पर, तो इनको अंबाबाई मंदिर भी कहते हैं। और भगवान विष्णु तिरुपति जी से रूठ करके माँ लक्ष्मी Kolhapur आ गई थी, तो महालक्ष्मी भी कहते हैं। और वह हर साल दिवाली के दिन वहाँ से तिरुपति जी से माँ के लिए आ, साड़ी वगैरह आते हैं वो उन्हें पहनाया जाते हैं। बड़ी महिमा है धन की देवी की। जो वहाँ पर आते हैं उनकी मनोकामनाएं पूरी होती करती है माता लक्ष्मी। तो कभी भी आप Kolhapur जाइए और माँ लक्ष्मी का दर्शन कीजिए। इस जगह का नाम Kolhapur इसलिए पड़ा कि माँ लक्ष्मी ने Kolhapur नाम के राक्षस का वध किया था और राक्षस ने माँ से विनती थी की थी ये शहर का नाम Kolhapur हो, तो माँ लक्ष्मी ने प्रसन्न होकर के इस नगर का नाम Kolhapur रखा और खुद वहाँ विराज करती है। और तो वहाँ पे जाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।